हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जिलास्ट टैबलेट के बारे में और जो इसमें कॉम्बिनेशन है सिलोस्टाजोल के बारे में, जो कि इसका इस्तेमाल खून का अच्छे से सर्कुलेशन नहीं हो पाता है। ब्लड की सप्लाई नहीं हो पाती है अलग अलग बॉडी पार्ट्स में, जिसके कारण से काफ़ी तरह की समस्याएं क्रिएट हो जाती हैं। तो उन सभी कंडीशनों में से इस्तेमाल किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम हम यही बात करने वाले हैं जिलास्ट टैबलेट के बारे में, सिलोस्टाजोल कॉम्बिनेशन के बारे में, कौन कौन से पर्पज़ में इस्तेमाल करते हैं, क्या डोज है, क्या नुकसान हो सकता है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं जिलास्ट टैबलेट, जो कि इप्का कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है। दस टैबलेट की पैकिंग होती है, नब्बे से सौ रुपये की प्राइस में बहुत ही आसानी से आपको अवेलेबल हो जाता है, पास के मेडिकल स्टोर पर या ऑनलाइन भी मिल जाती है। जिलास्टा टैबलेट में क्या क्या कॉम्बिनेशन है, तो इसमें एक ही कॉम्बिनेशन है सिलोस्टाजोल। सिलोस्टाजोल जो कि 50 mg अवेलेबल हो जाता है, 25 mg अवेलेबल हो जाता है। डिपेंड करता है कि कितने आपकी प्रॉब्लम क्रिटिकल है, किस तरीके से प्रॉब्लम है, उस हिसाब से इसका mg डिपेंड करता है। अब बात करते हैं सिलोस्टाजोल के बारे में, जो कि यह एक तरीके का एंटी प्लेटलेट एजेंट है, जो कि इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा पेरिफेरल आर्टरी डिसीज में इस्तेमाल किया जाता है। यह कौन सी क्लास से बिलोंग करता है, तो यह एंटी कोगुलेंट और एंटी प्लेटलेट्स क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है। बात करें सिलोस्टाजोल किस तरीके से काम करता है, तो जो भी ब्लड वेसल्स होती हैं उनको यह वाइड करने का काम करता है। ब्लड वेसल्स में अच्छे से ब्लड को सर्कुलेट करने में मदद करता है। इसके साथ ही साथ जो यह एक तरीके का एंटी प्लेटलेट्स है, जो कि आपस में प्लेटलेट्स को चिपकने से रोकने में मददगार होता है, जिसके कारण से बॉडी के अलग अलग पार्ट्स में ब्लड की सप्लाई काफ़ी अच्छे तरीके से होती है, जिसके कारण से पेशेंट को काफ़ी राहत मिलता है। यह कौन कौन से पर्पजों में इस्तेमाल किया जाता है, तो ब्लड की सप्लाई न होने के कारण अच्छे से पैरों में दर्द होने की समस्या होती है, चलने फिरने में भी दर्द होता है। इसके साथ ही साथ पैरों में ऐंठन जैसी महसूस होती है, पैरों में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, सुनपन हो जाती है, एकदम कमजोरी जैसा महसूस होता है। इस तरीके की समस्या होती है तो उस सभी कंडीशनों में सिलोस्टाजोल का इस्तेमाल किया जाता है, इनके यह बेनिफिट होते हैं। बात करें इस दवा का क्या डोज है, तो डोज डिपेंड करता है कि आपकी एज, हेल्थी कंडीशन और आप किस कंडीशन में ले रहे हैं, उस हिसाब से इसका डोज कंफर्म होता है। यह किसी के बताए जाने पर इस्तेमाल की जाने वाली दवा नहीं है, यह डॉक्टर के रेख देख और डॉक्टर के सलाह के बाद ही इस्तेमाल किया जाता है और डोज का कंफर्मेशन भी डॉक्टर के रेख देख के बाद ही किया जाता है। यह दवा अकेले नहीं दी जाती है, इससे जुड़ी और भी दवाइयों को कंबाइंड करके दिया जाता है, जिससे जो भी आपकी प्रॉब्लम है वो बहुत जल्दी क्योर हो जाए। बात करें क्या नुकसान हो सकता है, अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, चेहरे में सूजन आ जाना, बॉडी में सूजन आ जाना, वॉमिटिंग होना, भूख न लगना, पेट में दर्द होना, हाथ पैरों से पसीना आना, घबराहट जैसा महसूस होना, डायरिया हो सकता है। इस तरीके के नुकसान देखने को मिल सकता है, इसीलिए आप डॉक्टर के रेख देख में ही इस दवा का इस्तेमाल करें। बात करें क्या नुकसान के साथ साथ किसे नहीं लेना है, अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है, आप किसी भी प्रकार के कोई पेशेंट हैं, तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें, डॉक्टर के सलाह के बाद ही करें। तो यही था जिलास्ट टैबलेट के बारे में और सिलोस्टाजोल के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो यह जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.